नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Indian Economy Ramesh Singh series चल रहा था, चैप्टर 19 का पार्ट 5 वीडियो है ये। इसी पार्ट से हम ये पूरा चैप्टर खत्म कर लेंगे। देखिए दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने इंडिया एंड क्लाइमेट चेंज के बारे में डिस्कस किया था। बेसिकली क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या इनिशिएटिव रहा है और इंडिया की इंटरनेशनल इनिशिएटिव्स क्या-क्या रहा है, जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस वगैरह, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस किए थे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंडियाज फॉरेस्ट के बारे में। इसमें काफ़ी कुछ रिपोर्ट्स है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में वेरी मच इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चरल रेसिड्यू बर्निंग, बर्निंग क्या होता है, ये कैसे रोका जा सकता है, क्लाइमेट रिस्क इंश्योरेंस करके एक टॉपिक आएगा उसके बारे में बताऊंगा, और फ्यूचर आउटलुक क्या रहना चाहिए एंड डेवलपमेंट विद विजडम, ये सारी टॉपिक्स आज हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों इंडियाज फॉरेस्ट। देखिए, मैं आपको जैसे बताया था, इसमें काफ़ी कुछ रिपोर्ट्स है, काफ़ी कुछ डाटाज है। ये सारी डाटा आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है लक्ष्मी, सॉरी लक्ष्मीकांत बोल रहा हूँ, rameshsingh की थर्टीन्थ एडिशन है, मतलब लेटेस्ट एडिशन है। इसमें 2021 वाला डाटा भी है, ठीक है। तो जितने इस तरह के रिपोर्ट्स है ना, ये एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट तो है ही, ये आपको पता है। तो सारी डाटा मैं आपको बताऊंगा क्या क्या है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, forest play a crucial role in adaptation and mitigation to climate change. देखिए, फॉरेस्ट एक क्रूशियल रोल प्ले करता है क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए, क्योंकि आपको पता है फॉरेस्ट सबसे बड़ा एक कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन थिंग है, मतलब कार्बन को अब्सॉर्ब करता है। नॉर्मल फोटोसिंथेसिस दोस्तों, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब करेगा एंड ऑक्सीजन रिलीज करेगा। तो जितना ज्यादा फॉरेस्ट होंगे उतना हम ये जो ग्लोबल वार्मिंग है या ये जो कार्बन एमिशन है उसको रोक सकता है। ये बात तो आप सबको पता है। India accounts for 2% of the total global forest area in 2015। देखिए, सबसे पहले आएगा एक रिपोर्ट है India state of forest report 2019। This is very important. ये स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट तो मैं आपको बताऊंगा, आपको पढ़ लेना चाहिए, इसमें काफी सारे डाटा है। वैसे इस वीडियो में मैं आपको काफी डाटा बताऊंगा जो ये स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से है। देखिए, India accounts for 2% of total global forest area in 2015 as per the Global Forest Resource Assessment 2019 of the Food and Agriculture Organization. ठीक है, major features of the forest in India are summarized below. आप जो बताने वाला हूं ये सब डाटा है। देखिए, in terms of canopy density classes, the area covered by very dense forest is 99,278 kilo, kilometer. देखिए, मैंने पहले आपको क्या बताया कि दुनिया में जितने टोटल ग्लोबल फॉरेस्ट एरिया है उसका 2% जो है इंडिया में है, केवल 2%। अब इंडिया की बात किया जाए तो कैनोपी डेंसिटी क्लासेस में देखिए हमारे फॉरेस्ट को तीन विभागों में डिवाइड किया है। एक है वेरी डेंस फॉरेस्ट, दूसरा है मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट, तीसरा है ओपन फॉरेस्ट। अब ये तीनों का फर्क क्या है?
वेरी डेंस फॉरेस्ट मतलब जिसकी कैनोपी डेंसिटी 70% एंड अबव है। देखिए कैनोपी डेंसिटी मतलब क्या होता है, देखिए नॉर्मल ट्रीज ऐसे ऐसे रहता है ना, अब इसकी जो ऊपर वाला एरिया है इसको कैनोपी बोलते हैं। जब इसकी डेंसिटी मतलब फॉरेस्ट जहां है उधर ऊपर से देखने से कैनोपी की वजह से नीचे के एरिया में दिखता नहीं है, तो ये जो कैनोपी एरिया अगर 70% से अबव है इन फॉरेस्ट को बोलते हैं क्या, वेरी डेंस फॉरेस्ट। अगर 40 टू 70% के बीच में है तो क्या बोलेगा, मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट बोलेगा। अगर 40% से नीचे है तो क्या बोलेगा, मतलब 10 से 40% तक है तो क्या बोलेगा, ओपन फॉरेस्ट बोलेगा। तो very dense forest, moderately dense forest and open forest. आप देखिए रिपोर्ट क्या कह रहा है कि 3.02% जो है हमारे इंडिया में जितने फॉरेस्ट हैं ना, इसके 3.02% वेरी डेंस फॉरेस्ट है, बहुत अच्छी बात है। एंड 9.39% जो परसेंटेज जो है मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट है। एंड ओपन फॉरेस्ट कितना है, 9.26% है, राइट। आप देखिए forest and tree cover have reached 80.73 million hectare which is 24.56% of the geographical area of the country. इसमें आपको एक चीज ध्यान देना पड़ेगा, क्या बोला है, फॉरेस्ट एंड ट्री कवर। देखिए फॉरेस्ट अलग हो गया, ट्री कवर अलग हो गया। ट्री कवर मतलब आप कोई भी ट्री आप कहीं भी ले लो, जो फॉरेस्ट क्लासीफाई नहीं भी किया ना उधर भी तो ट्रीज हैं, तो ये सारे मिलकर हमारे देश में टोटल 24.56% है। मतलब ट्री कवर प्लस क्या है, forest cover. Total forest cover of the country as per current assessment 2019 is seven lakh twelve thousand two hundred and forty nine square kilometre. मतलब अगर आपसे ये पूछा गया एग्जामिनेशन में टोटल फॉरेस्ट कवर कितना है देश में, तो 21.67% of the total geographical area of country, पूरे देश का ज्योग्राफिकल एरिया का 21.67% हमारा क्या है, फॉरेस्ट है। अगर आप ट्री कवर भी बताओगे, मतलब फॉरेस्ट कवर प्लस जितने ट्रीज है वो बताओगे, तो टोटल कितना हो जाएगा, 24.56 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप देखिए there has been an increase of 0.56% of forest cover of tree and 1.29% of tree cover of forest and tree cover put together as the national level as compared to previous assessment 2017. देखिए बस आपको इतना ही समझना है, 2017 से अगर आप 2019 का रिपोर्ट को कंपेयर करोगे तो फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है। इस तरह की स्टेटमेंट्स यूपीएससी या पीसीएस प्रीलिम्स में आ सकता है कि ये पूछेगा कि हमारी फॉरेस्ट कवर डिक्रीज हुआ है या इंक्रीज हुआ है, है कि नहीं। तो अगर आपको डाटा चाहिए तो जो फॉरेस्ट कवर है 0.56% इंक्रीज हुआ है एंड जो ट्री कवर है वो 1.29% इंक्रीज हुआ है। अब देखिए states union territory showing significant gain in forest cover, सबसे ज्यादा ये तो द हिंदू में, इंडियन एक्सप्रेस में वगैरह आया भी था, हमने कवर भी किया था। देखिए दोस्तों एक बात आपको समझना पड़ेगा, हम जितने वीडियोस बना के आपको समझाया है ना, उसमें 90% आपको इस वीडियो में, ये जो किताब में मिलेगा, ठीक है। मतलब ये किताब के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये डेली न्यूज़ में आता ही रहता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये जब रिपोर्ट आया था ना, सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कौन सा स्टेट गेन हुआ है, तो ये करीब एक साल पहले आया था, एक साल या डेढ़ साल पहले आया था, मैंने पढ़ा भी था, ठीक है। देखिए जिन स्टेट्स फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज किया है उसमें सबसे पहला है कर्नाटका, फिर है आंध्र प्रदेश, फिर है केरला, फिर है जम्मू एंड कश्मीर। तो आप ये देख सकते हो साउथ इंडियन स्टेट्स में फॉरेस्ट कवर जो है इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, जहां वेस्टर्न घट्स, ईस्टर्न घट्स वगैरह है। एंड जम्मू एंड कश्मीर भी पीछे नहीं है। Where state showing loss in forest, कहाँ लॉस हुआ है? देखिए मणिपुर में, मेघालय में, अरुणाचल प्रदेश में एंड मिजोरम में, सारे जो है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा। India is one of the 17 mega diverse countries in the world. अब ये मेगा डाइवर्स कंट्रीज लगता है करीब 2-3 साल पहले के प्रीलिम्स में ये मेगा डाइवर्स कंट्रीज कौन कौन सा इनमें से ऐसे क्वेश्चन भी आया था, ठीक है। मेगा डाइवर्स कंट्रीज मतलब दोस्तों देखिए, जिन कंट्रीज में डाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी है, मतलब maximum amount of species of plants है, डिफरेंट वेराइटीज ऑफ एनिमल्स है, मतलब मेगा डाइवर्स कंट्रीज, मतलब एक ही हैबिटेट में बहुत वेराइटी का आपको स्पीशीज मिल जाएगा, फ्लोरा एंड फोना दोनों। This is evident in the Shannon-Wiener Index for Diversity, which is used for measuring species richness and abundance. इसके लिए एक इंटरनेशनल इंडेक्स भी है जिसका नाम है शानोन वीनर इंडेक्स। ये इंडेक्स में ये बताता है कि कितना रिचनेस एंड अबंडेंस है प्लांट एंड एनिमल स्पीशीज का एक एक एरिया में। And index also compares diversity of species among various habitats, मतलब कितने स्पीशीज है सब कुछ इस इंडेक्स में आपको मिल जाएगा। एक एक एरिया में कितना फॉरेस्ट कवर है, उसमें कितना flora and fauna faunal species है एंड कितने डाइवर्सिटी ऑफ स्पीशीज है, ये सब आपको ये शानोन वीनर इंडेक्स में मिल जाएगा। तो बेसिकली कहने का मतलब है 17 मेगा डाइवर्स कंट्रीज में एक इंडिया है, ये आपको ध्यान देना है। And latest report assess Shannon Wiener index for 16 biodiverse areas. The index show that, देखिए शानोन वीनर इंडेक्स के इंडियन कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूं मैं। देखिए index show that tropical evergreen forest is high in Karnataka followed by Kerala. अगर आप ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करो, देखिए आप classification ऑफ फॉरेस्ट आ रहा है, tropical evergreen, tropical dry deciduous, tropical moist deciduous, tropical thorn forest, ये सब आपको हर्षित सर ने ज्योग्राफी में पढ़ाया है बेसिक, अब मैं फिर से नहीं बता रहा हूँ। I hope कि आपको वो मालूम होगा, वो सब बेसिक्स है दोस्तों। अब ये क्या बताऊंगा मैं, देखिए ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करें तो सबसे ज्यादा वो कर्नाटका में है, फिर केरला में, दोनों वेस्टर्न घाट्स में आता है, ऑब्वियस सी बात है। Tropical moist deciduous forest cover सबसे ज्यादा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में, फिर कर्नाटका में, फिर महाराष्ट्र। पॉइंट से नोट कीजिएगा। ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट की बात करें तो सबसे ज्यादा अरुणाचल प्रदेश में है। सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करें तो सबसे ज्यादा कर्नाटका में। Tropical littoral and swamp forest are high in UP. Littoral मतलब कोस्टल एरियाज बोल सकते हो, बेसिकली जो पानी के आसपास रहता है। स्वाम्प फॉरेस्ट कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। And tropical thorn forest are seen widely in Andhra Pradesh. ये पैराग्राफ है ना दोस्तों, ऐसे ही ऐसे ही आप रटा मार लीजिए क्योंकि ये एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर क्या बोल रहा है, total carbon stock in forest is estimated as 7126.6 million tons and increase of 42.6 million tons. अब ये कार्बन स्टॉक मतलब क्या होता है?
कार्बन स्टॉक का मतलब होता है दोस्तों the amount of carbon stored in forest in the form of biomass, soil, dead wood etcetera. मतलब एक फॉरेस्ट एरिया में कितना कार्बन स्टोर्ड है यह बताता है कार्बन स्टॉक जो है। कार्बन किस किस फॉर्म में फॉर्म होगा, एक तो बायोमास में कार्बन होगा, उधर के सोइल में कार्बन होगा, डेड वुड जो मरा हुआ लकड़ी है उसमें होगा, ठीक है। ये सब होता है कार्बन स्टॉक। जितना ज्यादा कार्बन स्टॉक होगा ना एक फॉरेस्ट का, उतना ज्यादा उस फॉरेस्ट का कैपेसिटी होगा CO2 को अब्सॉर्ब करने का। मेनली जो फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो CO2 अब्सॉर्ब होता है ना, वो कैपेसिटी कार्बन स्टॉक के हिसाब से बताते हैं। जिस फॉरेस्ट में कार्बन स्टॉक ज्यादा है उतना ज्यादा उनकी कैपेसिटी होगी कार्बन अब्सॉर्ब करने का। India's carbon stock is ranked at 8th among the top 10 countries in the world. Very important statement again. India के जो कार्बन स्टॉक है वो 8th है, टोटल टॉप 10 कंट्रीज में 8th है। Net change in carbon stock in India shows that net change is highest in soil organic carbon followed by above ground biomass and dead wood. अब ये क्या है, इसका मतलब है दोस्तों, देखिए क्या लिखा है, net change in carbon stock in India. Indian forest के जो कार्बन स्टॉक है, कार्बन स्टॉक मतलब क्या है, मैंने आपको बता दिया ना, जितना कार्बन स्टोर्ड है, अलग अलग फॉर्म में कार्बन स्टोर्ड है एक फॉरेस्ट में, जितना ज्यादा कार्बन स्टोर्ड होगा उतना ज्यादा फॉरेस्ट की कैपेसिटी होगी कार्बन डाइऑक्साइड को अब्सॉर्ब करने का थ्रू फोटोसिंथेसिस। ये मैंने आपको बता दिया। आप देखिए इधर क्या बता रहा है, इंडिया का कार्बन स्टॉक तो इंक्रीज हुआ है, पर कार्बन स्टॉक का कुछ सब कंपोनेंट्स है। देखिए एक है soil organic carbon. Soil organic carbon मतलब मिट्टी में जो कार्बन प्रेजेंट है वो इंक्रीज हुआ है, followed by above ground biomass. अब ये एबो ग्राउंड बायोमास क्या होता है, कुछ नहीं दोस्तों, ग्राउंड के एबो जितने बायोमास है, मतलब जो लिविंग प्लांट्स एंड ट्रीज है ना, वो सब आप एबो ग्राउंड बायोमास बोल सकते हो। मैंने आपको बोला था 2017 से 2019 तक इंडिया का फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया का एबो ग्राउंड बायोमास भी इंक्रीज हुआ है, डेड वुड भी इंक्रीज हुआ है। डेड वुड मतलब होता है ना, कुछ ट्रीज में कुछ ब्रांचेस होता है वो डेड हो जाता है, मतलब वो कोई काम का नहीं होता है, ऐसे ही रह जाता है, उसको डेड वुड बोलते हैं, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। लिटर कार्बन, लिटर कार्बन मतलब जो पेड़ से गिरते हैं ना दोस्तों, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, छोटे मोटे ब्रांचेस गिरते हैं, वो नीचे ज़मीन में मिल जाता है, डिकम्पोज होकर ज़मीन को न्यूट्रिएंट सप्लाई करते हैं। ये जो लिटर कार्बन, इसको बोलते हैं लिटर कार्बन, ये डिक्रीज हुआ है। मतलब कार्बन स्टॉक में जो चेंज आया है उसमें सोइल ऑर्गेनिक कार्बन इंक्रीज हुआ है, एबो ग्राउंड बायोमास इंक्रीज हुआ है, डेडवुड भी इंक्रीज हुआ है। पर ये जो लिटर कार्बन है, मतलब जो पेड़ से नीचे गिरने वाला जो, उससे जो कार्बन बनता है वो डिक्रीज हुआ है। ये सब आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ये सब क्वेश्चन आ सकता है। एंड फाइनली क्या लिखा है, India is among a few countries in the world where despite ongoing development efforts. देखिए ऐसे कम ही कंट्रीज में forest and tree cover increase हुआ है। आपको पता है आजकल बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स चल रहा है, बिल्डिंग्स बन रहा है, बन रहा है, रोड्स बन रहा है, डैम्स बन रहा है, जिसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन होता है। पर इंडिया ऐसा एक कंट्री है जहां डेवलपमेंट भी हुआ है, साथ साथ ट्री एंड फॉरेस्ट कवर भी इंक्रीज हुआ है। अगला है दोस्तों एग्रीकल्चरल रेसिड्यू बर्निंग। ये तो आपने सुना ही होगा स्टबल बर्निंग के नाम पर। स्टबल बर्निंग क्या होता है, देखिए नॉर्थ इंडियन स्टेट्स में क्रॉप हार्वेस्टिंग के बाद जो क्रॉप रेसिड्यू बनता है, जो वेस्ट है, बेसिकली एग्रीकल्चरल वेस्ट है, उसको फार्मर्स क्या करता है, इकट्ठा करके जला देता है। देखो वेस्ट को डिस्पोज करने का उनके लिए सबसे अच्छा तरीका है इकट्ठा करके जला लो, काम खत्म। पर उससे काफ़ी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स होता है, हेल्थ प्रॉब्लम्स भी है। तो आपने सुना ही होगा रिसेंटली जो फार्म लॉज आया था ना, उसमें Stubble Burning को गवर्नमेंट ने पेनलाइज भी किया था, बाद में उसको शायद हटा भी दिया था, वो अलग बात है। अब देखिए इधर क्या लिखा है, India being the second largest agro based economy with year round crop cultivation generates a huge amount of agricultural waste. हमारे एक एग्रो बेस्ड इकोनॉमी है, तो इसी वजह से हमारे एग्रीकल्चरल वेस्ट भी तो ज़्यादा है। तो फार्मर्स जो इकट्ठा करके इन एग्रीकल्चरल वेस्ट को जलाने की वजह से एनवायरमेंटल कंसर्न्स होता है। देखिए open burning of crop residues has become an environmental concern in India, particularly during paddy harvesting season. सबसे ज्यादा ये क्रॉप बर्निंग होता है पैडी हार्वेस्टिंग के बाद। अब देखिए दोस्तों, इसमें कुछ रिपोर्ट्स के बारे में बताया है, सब इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है, variety of crop residues are burn specially in north states of Punjab, Haryana, UP, Rajasthan. इन चार स्टेट्स में सबसे ज्यादा Stubble Burning आपको देखने को मिलेगा। Depending on the agroclimatic region. However, about 50% of all crop residue burnt in the country are residues of rice crop. Very important statement. देखिए जितना ये Stubble Burning होता है ना, उसमें 50% से ज्यादा या 50% तक राइस क्रॉप से होता है। मतलब पैडी कल्टीवेशन के बाद जो एग्रीकल्चरल वेस्ट बनता है ना, उसका सबसे ज्यादा Stubble Burning होता है। ध्यान दीजिएगा, ये रिपोर्ट आया था टाइफैक 2018 रिपोर्ट में। टाइफैक मतलब क्या है, ये department of science and technology के अंडर एक काउंसिल है, technology information forecasting and assessment council, यह है टाइफैक। इनकी रिपोर्ट के हिसाब से क्या बोला, क्रॉप बर्निंग में 50% पैडी कल्टीवेशन से आता है। अगला देखिए, use of combine harvesters leaves the crop residues in the field and in order to clear the fields for the next crop in the easiest way, farmers burn the residues. About 178 million tons of surplus crop residues are available in the country. देखिए 178 million tons of surplus crop residues है देश में, मतलब एक एक सीजन के बाद ना इतना ज्यादा एग्रीकल्चरल वेस्ट बनता है। Burning of these residues leads to rise in pollutant levels and deterioration of air quality. Obviously बात है, अगर इतना सारा आप जलाओगे तो पोल्यूशन लेवल तो इंक्रीज होगा ही और हमारी एयर क्वालिटी का तो बिल्कुल सत्यानाश हो जाएगा। ये सब किसमें मिला है, टाइफैक रिपोर्ट में। टाइफैक क्या मैंने आपको बता दिया। Various source apportionment studies at city scales have shown that agricultural burning contributes significantly in PM 2.5. अब ये पर्टिकुलेट मैटर क्या होता है, कई बार मैंने आपको बताया है। देखिए ये जो एरोसोल्स है ना, छोटे मोटे जो पार्टिकल्स है, इसका डायमीटर के हिसाब से उसको डिवाइड किया है। PM ten, PM two point five, मतलब वो जितना छोटा होगा उतना ज़्यादा खतरनाक होगा। पीएम टू पॉइंट फाइव मतलब उतना छोटा हो, हमारे नेकेड आई से वो दिखता दिखेगा भी नहीं। अब वो हमारे शरीर के अंदर जाने से हमारे ब्लड स्ट्रीम्स में भी घुस सकता है, काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकता है। अब देखिए अगर ये Stubble Burning करोगे ना, इसमें पीएम टू पॉइंट फाइव भी होगा।
Particulate matter diameter measurements of 2.5 micrometers of less concentration. ये PM 2.5 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाने में ये Stubble Burning कंट्रीब्यूट करता है। Because huge volumes of residues are burnt in a very short duration, it leads to significant contributions to pollutant levels. देखिए क्या होता है, कम टाइम में ज्यादा जला देते हैं वो लोग, ऐसा नहीं ग्रेजुअली जलाता है, मतलब जैसे उनका एग्रीकल्चर वेस्ट हो जाता है ना, सब इकट्ठा करके जलाने लगता है, वो एक डेढ़ हफ्ते में खत्म कर देते हैं। तो इतने कम ड्यूरेशन में जब इतना ज्यादा क्रॉप रेसिड्यूज या एग्रीकल्चर वेस्ट जलाता है, उसमें से जो पोल्यूटेंट्स निकलता है उसमें पीएम 2.5 का कंटेंट बहुत ज्यादा है, जो एक बहुत बड़ा हेल्थ कंसर्न है, यह बताया जा रहा है। ये सब किसमें बोला था? टेरी में एंड सफर में। अब ये टेरी मतलब क्या होता है दोस्तों? टेरी मतलब है दोस्तों एनर्जी एंड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट, उनका एक रिपोर्ट है। एंड सफर मतलब आपको पता ही होगा, सफर तो काफी वो डिस्प्ले भी लगाया था दिल्ली वगैरह में, system of air quality and weather forecasting and research है। तो ये सब के रिपोर्ट में यह बताया गया है कि पीएम 2.5 का कंट्रीब्यूशन में Stubble Burning पार्ट लेता है। Effect of stagnant atmospheric condition over Delhi during the harvest season of kharif crop aggravates the deterioration of ambient air quality. देखिए दिल्ली में वैसे भी पोल्यूशन लेवल बहुत ज्यादा है, एंड जब ये खरीफ क्रॉप की जब हार्वेस्टिंग सीजन होता है उस टाइम पे जो मतलब Stubble Burning होता है ना खरीफ सीजन के टाइम पर, उसकी वजह से और ज्यादा खराब हो जाता है, ये बताया जा रहा है। टेरी का रिपोर्ट 2019 में ये बोला है emission pollutants vary according to the type of crop residue. देखिए एक एक क्रॉप जलाने से अलग-अलग तरीके सा, तरीके का पोल्यूटेंट्स निकलता है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए शुगर केन जब जलाते हैं ना, पीएम 2.5 का एमिशन सबसे ज्यादा होता है, कितना? 12%, माइस का 11.2%, कॉटन का 9.8%, राइस का 9.3%, वीट का 8.5%। तो सबसे ज्यादा किसका है? शुगर केन का है। बेसिकली जितना शुगर केन रेसिड्यू जलाओगे उसमें सबसे ज्यादा पीएम 2.5 एमिशन होगा। तो सबसे खतरनाक कौन सा हो गया? शुगर केन हो गया। There are studies which have reported that open burning of crop residues has ill effects on soil organic carbon and soil fertility. देखिए Stubble Burning करता है किस लिए? अगला क्रॉप जल्दी से कल्टीवेट करने के लिए, पूरा वेस्ट को हटा के। पर देखिए अगर आप इस तरह की ओपन बर्निंग करोगे ना, सोइल की जो ऑर्गेनिक कार्बन है वो भी खत्म हो जाता है एंड सोइल फर्टिलिटी के ऊपर भी नेगेटिव इफेक्ट्स है, ये बताया जा रहा है। तो कुल मिला के ये जो Stubble Burning है ना, किसी भी तरफ से आप जस्टिफाई नहीं कर सकते हो, एक ही चीज में जस्टिफाई कर सकते हो, क्योंकि फार्मर्स को जल्दी से जल्दी अगला क्रॉप कल्टीवेट करना है, तो उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं बचा, ये फार्मर्स का कहना है। पर इसका जो हेल्थ कंसर्न है, इसका जो नेगेटिव इंपैक्ट्स ऑन एनवायरनमेंट है, वो सब बहुत ज़्यादा है। And this studies are supported by NASA images also. NASA की जो सैटेलाइट से जो इमेजेस वो लोग लेते हैं ना, उसमें भी उन्होंने बोला है Stubble Burning बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट। अभी के लिए वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एग्रीकल्चर रेसिड्यू बर्निंग को रोकने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है एंड क्लाइमेट रिस्क इंश्योरेंस क्या होता है उसके बारे में। तो आई होप आपको समझ में आया। जितने भी पॉइंट्स मैंने इधर बोला ना दोस्तों, ये सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में। So thank you for watching, bye bye, have a nice day.